लाइफ में हर इंसान कभी ना कभी एक्टर बनने का ज़रूर सोचता है और ऐसा मेरे दिमाग में भी ये ख्याल आया था कई साल पहले, I think आज से 8-10 साल पहले। मेरे कॉलेज के डेज थे, मैं आर्ट्स की पढ़ाई कर रहा था, शेक्सपियर, मिल्टन ये सब मैं पढ़ रहा था और फिर मैंने भी सोचा कि चलो हम भी एक्टिंग तो कर ही सकते हैं, ठीक ठाक तो दिखते ही हैं। और तब तो मैं काफ़ी यंग था, यानी कि हमारे ज़माने में। तो I went for the audition और उस time I think internet access आ गया था, कंप्यूटर तो नहीं था मेरे पास, पर I think मैं साइबर कैफे में गया था, कुछ ऑडिशंस देखे थे और उनके लिए अप्लाई किया था ऑनलाइन। Because मैं हमेशा से ही लाइफ में हमेशा कुछ नया करना चाहता हूँ और हर चीज़ में खुद को ट्राई और टेस्ट करने में बिलीव करता था। और रिसेंटली ही मैंने एक और कॉन्टेस्ट में पार्ट लिया है जिसका नाम है सुपर स्पीकर, मतलब इंडिया के बेस्ट मोटिवेशनल स्पीकर को वो ढूंढ रहे हैं, तो मैंने उसमें भी पार्ट लिया है। पर फिलहाल हम बात कर रहे हैं मेरे कॉलेज डेज की। तो मैंने अहमदाबाद, जहाँ मैं रहता हूँ तब भी रहता था, वहाँ से ट्रेन ली और मैं गया मुंबई। ये क्रेजी एडवेंचर करने में सबको मज़ा आता है और I think हर कोई ये सोचता है, हर कोई ये ड्रीम रखता है ज़िंदगी में कि यहाँ से आप वहाँ जाएंगे और आपकी लाइफ बदल जाएगी और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो निकल पड़ा मैं मेरे सफ़र में और उतर गया मुंबई रेलवे स्टेशन पे। जब मैं वहाँ पे उतरा तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो लोग कहते हैं कि वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं। इंडिया की पॉपुलेशन आपको वहीं देखने को मिलती है। मुंबई के रेलवे स्टेशन पे आप रियलाइज करते हैं कि इंडिया की पॉपुलेशन सही में बहुत ज़्यादा है और हमें उसके लिए कुछ करना चाहिए। तो वहाँ पे मैं उतरा, अननोन जगह थी, तब इतने फ़ोन जीपीएस हुआ नहीं करते थे। तो फिर सबसे बेस्ट स्कैम जो कोई भी टूरिस्ट अट्रैक्शन या कोई भी हैपनिंग प्लेस पे होता है वो है टैक्सी स्कैम। तो टैक्सी ढूंढी, कम ज़्यादा पैसे लिए, हम पहुँचे audition के लिए। Audition I think दोपहर को था और मैं बहुत जल्दी पहुँच गया था। और वहाँ पे जब आप पहुँचेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पे काफ़ी प्रोडक्शन हाउसेज एग्जिस्ट करते हैं और तब भी थे। और अब तो I think अभी मैं कई सालों से गया नहीं हूँ, बट I think और इंक्रीज हुए होंगे विद टाइम। तो मैं वहाँ पहुँच गया और मेरा टर्न आया तो वहाँ पे एक ट्राइपॉड पे कैमरा रखा था और मुझे दी गई एक स्क्रिप्ट कि ये है आपकी स्क्रिप्ट, अब तो आपको ये सारे डायलॉग्स बोलने हैं और कैमरा में ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड होंगी and then we will decide. तो जब मैंने स्क्रिप्ट देखी and the script was of Maya भाई। आपको पता है एक <laughs> मूवी आया था 2007 में, शूट आउट एट लोखंड वाला, और उसमें विवेक ओबेरॉय एक गैंगस्टर का रोल प्ले करते हैं और मुझे दिए गए थे वो dialogues and I was like मैंने <laughs> ऐसे डायलॉग्स मेरी लाइफ में कहीं नहीं बोले। उसके कुछ डायलॉग्स जो मुझे याद है वो ये है कि अपन का धंधा डर पे चलता है, मेरी गन में भी गोली है। और ऐसी लैंग्वेज मैंने मेरी लाइफ में कभी यूज़ नहीं करी थी, मतलब हाँ फ्रेंड्स के साथ यूज़ करी होगी शायद, बट ऐसी ऑन कैमरा कभी भी लैंग्वेज मैंने यूज़ नहीं करी थी। तो what I did is के जो वहाँ पे इंचार्ज थे उनको मैंने कहा कि सर मैं ये टाइप का कैरेक्टर नहीं हूँ, मैं ये वो गैंगस्टर वाले रोल के लिए नहीं आया हूँ, मैं तो नॉर्मल हीरो रोल के लिए आया हूँ। हर कोई बंदा हीरो के रोल के लिए ही आता है ना यार, विलन के रोल के लिए कौन आता है। तो मैंने कहा, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, स्क्रिप्ट तो यही है, आपको यही डायलॉग्स बोलने हैं और यही हम रिकॉर्ड करेंगे और यहीं तो आपका एक्टिंग स्किल पता चलेगा। And I was like what man, <laughs> I was like, मैंने कहा यार ये क्या हो रहा है, ये लाइफ कहाँ जा रही है। फिर मैंने रीड किए सारे डायलॉग्स, काफ़ी तो मैं भूल चुका हूँ because it's been so many years. और वहाँ पे मैंने ये चीज़ देखी कि लोग इंडिया के कोने कोने से आए थे और कुछ लोग मुझसे भी बेटर ड्रेस्ड थे, ऑब्वियसली मुझसे ज़्यादा गुड लुकिंग भी थे। और जब मैंने ये देखा कि वो लोग भी उनके कंफर्ट जोन से बाहर आके इतना एफर्ट डाल रहे हैं, तो इवेंचुअली मैंने भी वो विलन वाले डायलॉग्स बोले, वो सारे डायलॉग्स मैंने बोले, डिलीवर किए। तो फिर मैंने मेरा audition दे दिया और फिर मैंने उन्हें पूछा कि और कुछ मुझे करना है, तो उन्होंने कहा नो, you are done, अगर आप सिलेक्ट हुए तो कॉल करेंगे। और हम सब जानते हैं कि हर इंटरव्यू के एंड में ये जो कहा जाता है वो कॉल कभी आते नहीं है, मतलब रेयरली आते। तो फिर मैं वहाँ से निकला, I think मैं थोड़ा बहुत मुंबई में घूमा, जुहू बीच और वो सब जगहों पे, और इवेंचुअली I came back. तो इवेंचुअली हम सिलेक्ट नहीं हुए, एक्टर नहीं बने, पर कोई नहीं, यूट्यूबर ही सही, स्प्रेड पॉजिटिविटी। तो मॉरल ऑफ the story क्या है? मॉरल ऑफ the story ये है कि दुनिया में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, फेलियर भी आप एनकाउंटर करेंगे, but keep on doing your thing. आपको जो पसंद है वो करते रहिए और मे बी समडे आपको सक्सेस मिल जाएगा। और यदि ना भी मिले तो who cares, आपने तो वो किया ना जो आपको पसंद था। That is the only thing that matters. तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय।